वाईगुर जी का खालसा वाईगुर जी की फते ग्रुग्रान साब जी दा अंग चोथा असंक पगत गुन ग्यान वी चार असंक ही ऐसे पगत हैगे ने जीड़े की गुन और ग्यान दा वी चार कर रहे ने असंक सती असंक दातार असंक सत बूलन वाले ने ते असंक ही दान देन वाले हैगे ने संसार विच असंक सूर मुह पख सार असंक ही सूर में हैं योदे हैं जीड़े मिलिटरी विच हैं जीड़े लड़देने ते मू ते फिर कुछ ना कुछ लड़ाई देले होई जानदा है लेकिन फेस कर देने और तर्वारां वगेरा भी पैजान देने असंक मोन लिव लाएता असंक मोनी हैगे ने और एक मोन दी तार लगाके लिव लगाके बठे होई ने ते डिफरेंट टाइप दे जड़े गेने समूह ने मनुखा दे कोई मिल्टरी विचे कोई दान देन वाला है कोई सती हैगा सत बोलन वाला है कोई पगत हैगा वो ग्यान दे विचार कर रहा है डिफरेंट डिफरेंट केटेगरी दे जड़े मनुख हैं ओदे बारे गुरु साबने दस्या है इस पड़ी विचे कोई बहुत ही डिफरेंट डिफरेंट लोग हैगेने वार्या न जावा एक वार मैं उस परमात्मा दे उत्ते एक वेरी भी वार्या नहीं जा सकता क्योंके उदे गुण बहुत है के इने और बहुत गुणी है जो तुद पावे साई पली कार जो परमात्मा नो पाउंदा हैगा समझ आंदा है ओई जड़ी कार है कारिकरम है ओई पला है तु सदा सलामत मिरंग कार परमात्मा तुसी सदा सलामत रहन वाले निरंग कार हो नाव इन इंग्लिश असंख पगत गुण ग्यान वीचार देर आर सो मैनी पीपल देर डिवोटी और देर चैंटिंग प्रेजिंग वेड़ के जनात्व अविपले रवेड वेड़ रवेड़ प्रेंग को अवेड़ इन इन अवहरागैव ब्हुण आव Chronos आप अवेड़ उपर स्क्य थथन चौट जवहर यहर aí वीच्यूव पर्ष आववेड़ ए वीच्वा, वीच्वर असंख सती असंख दातार Countless people are true and worthy Countless are giving donation Asंख सूर्मु भक्सार Countless people are in military army and their faces fighting, etc. Asंख मौन भक्सार Countless people are keeping silence All the time they are keeping silence so that their energy should not be lost and they are fully merged in the love of the God and kept silent by which force I have to think and by which potential or potency I can describe means it is very difficult because several kind of people are there on the planet and everybody is different they are doing different activities some are donating some are truthworthy some are collecting knowledge and trying to become doctor, engineer, lawyer, technician many, many, many traits are there and many kind of jobs are there all these people are doing different type of thing and many things are there but because so many people are there it is very difficult to categorize all the people because they are countless Jotud Pavesai Panikar After saying all this thing Guru Nanak Dev Ji concluded whatever you are doing that is the best whatever you have done that is the best the way you are taking care of your people that is the best and you are always be there with your full of energy with full of your people some will die some will again take birth this cyclic order will continue but different type of people will always be there but Guru Nanak Dev Ji want to still after seeing all entire this world he concluded whatever God is doing that is the best what we have to learn by this stanza same thing we have to conclude whatever God is doing that is the best and he will remain always be on the earth and on many other planets like earth and located in different solar system Tu Sada Salaamat Nirankar you will always be there on the earth and taking care now next stanza asank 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 खनिंदक सिर्करह विचार वार्यन जावा एक वार जो तुग पावे साई पलीकार तु सदा सलामत निरंकार असंख मूरक अंद घोर असंख व्यक्ति जड़े हैगेने और मूरक हैं अंधे हैगेने और घोर अंधे हैगे असंख चोर हराम खोर असंख ऐसे मनुष हैगेने जड़े चूरियां कर देने और हराम खोरियां कर देने किसे दा पैसा ले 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 आ हराम खोरी कर ले दित्ता नहीं दबा ले आ इस संसार विच आम व्यापत पलिपिशन देखो की कर दे पैने इससे टाइप दे कम कर दे असंख अमर कर जाहे जोर असंख ऐसे ने जड़े जबरदस्ती जोर जबरदस्ती करके राज कर देने तुझे नू मार सटेया तीजे नू मार सटेया लेकिन अपना राज जड़ा चलाई जान देने ने राज करके चले जान देने, मार कुप, जोर राच चला दे असंग गलवड हत्या कमा है असंग ऐसे ने जोड़े दूजियां दा गला कट देन देने और हत्या दा पाप कमा लेन देने असंग पापी पाप कर जाहे असंग ऐसे एगे ने जोड़े पाप करी जा रहे ने असंक व्यक्ति ऐसे हैं जड़ा कूरा करकट विच फिरदे रहने गंदगी विच फिरदे रहने गंदे गल्यारे विच जड़े ने चलदे रहने असंक मलेच मल भग खाए असंक जिड़े हेगे ने मलेच हेगे ने गंदे हेगे ने मल भख खाए मतलब शराब मीट गंदगी नाल खाई जा रहे ने और गंदगी नाल भरे होई ने असंक निंदग सिर करह पार असंक ऐसे ने जिड़े निंदगा ते निंदगा निंदगा करी जान दे ने और पार अपने सिर ते चक लें दे ने निंदगा दा क्योंकि सारी दुर में दुनिया जड़ी परमातना ने बनाई है तो गुर नानक देव जी अपने आपनू नीमा दसरे ने नानक नीच कहे वी चार वारे न जावा एक वार जो तुर पावे साई पलीकार तू सदा सलामत तने रंका जितनी भी गंदगी टाइप दी भी है इस दुनिया वे चंगाई भी दस्ती पहले के पगत भी हैं गुनी भी हैं सती भी हैं दानी भी हैं और जिड़ा ओ एक पहलू सी और दूजा पहलू भी दस रहने भाई के गंदे भी हैं मूरक भी हैं चोर भी हैं हराम खोर भी हैं जोर जबल दस्ती करण वाले हत्या कमान वाले भी हैगे ने ओ कई किसम दा पाप करण वाले भी हैगे ने कूड़ी आर कूड़े विच फिरदे गंदगी वाले बंदे गंदगी विच फिरदे रहन देने कोई किसे जगे गंद्गी कर रहे है कोई किसे जगे दुनिया दा सारा पता है आप जी नो कई निंदा दा भार चक रहे हैं ने लेकिन नानक देव जी केंदे ने पाई ओ जिड़ा परमात्मा हैगा ओ सदा सलामत हैगा ओ दे बारेवित जीड़ा है यही किया जा सकता है कि ओ सदा सलामत है और सदा सलामत रहेगा ना इन इंग्लिश देर आर सेवरेल काइंड आप पिपल अर्लियर इलाबरेटेड डोनर्स आर देयर डिवोटीज आर देयर प्रमने थेस्चेशिक पिपल अरदा स्विछध पिपल अर्थ लादा कर देडंत बटे खेर अजगा जब गलामत वीज़ जआ इलब तेस्टा लाद मॉस्त ऐसेगा इलब इस्वेड है पुलिश प्रुछ प्रुछ प्रुछा अरुछ बेलबन certain people are thieves certain are robbers certain are criminals this is the category of people around the world there are so many people when they are king they are killing people and by force they continue their kingdom such type of people are also born on this planet what they are doing criminals maybe king maybe anything any category they are murdering and earning what they are earning earning the sin that they have murdered so many murders they have committed there are certain type that type of people are also there on this earth and planet countless people are criminal and everyday they are committing different type of crime countless people are moving in the lane of criminality and getting training to have become dreaded criminal countless people are snatching money from others snatching gold snatching houses and they are eating wine they are eating bad things smoking taking pills taking many bad things anti-social things they are taking and creating new sense in the society asankh nindaksir kareh pahar so many people are giving blames to others they themselves they themselves are not worthy but complaining and blaming to others that that man is not right this thing is not right and this way they are creating nuisance in the society nanak neech kareh pahar this type of also things are going on around the world but nanak is saying I am surprisingly watching all this different type of thing and saluting that power who has created all this thing nuisance thing as well as good things to sada salamat nirankar and wishing all the best for the supreme power whatever you have created I am saluting asankh nao asankh thao anggam anggam asankh lo asankh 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 naam haegi nae and asankh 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 फिर दूज़ा देश हैगा फिर तीज़ा है फिर चोथा है इस तरह आने का देश है उन्हादे ना है उन्हादे शेरा दे ना है फिर पिन्ना दे ना असंग की नाव है असंग की थाव है गेने अजे एक प्लाइनेट होया है अर्थ इस तरह दे कई अर्थें कई प्रत्वियां है गियाने फिर उना दे भी अनेका नेका नाम है निस तरह ते ना दा कोई अंत नहीं है थामा दा भी कोई अंत नहीं है अंगम अंगम असंख लो वोई गल आ गई ना दिखन वाले भी कई लो कहे गे ने जड़े असे सानु पता ही नहीं है किते किते लो हैगा किते किते दीप हैगा एसानों अजे पता ही नहीं असंख कहे सिर भार हुए असंख व्यक्ति जड़ हैगे ने उस सिरते पार लेके चल रहे ने कई किसम दा पार अखरी नाम अखरी साला फिर गुरु साब लेंग्वेज दे बारे भी दस देने ये बंदियां बारे दस दित्ता सिवा कि चंगे मंदे हर किसम दे बंदेने मॉडरर हैं डोनर्स हैं नॉलिजबल भी हैं डिवोटीज भी हैं मतलब प्लस वाले भी हैं माइनस वाले भी हैं हुन अखरा बारे गुरु साब थामा बासने दस्या के थामा बहुत सारी हिगे हैं इससे परकार हुन गुरु साब अखरा दे बारे दस्या के अखर, अखरी नाम, अखरी सला हु बहुत सारे अक्र हेगे ने, अलफाबिट सेगे ने, बहुत सारी भाशामा हेगे ने लेकिन एना अक्रा नाल ही उस पर मातमादा नाम लिया जा सकता है अक्री नाम, अक्री सालाह एना अक्रा नाल ही उस पर मातमादी सलाह ना किती जा सकती है अखरी ग्यान गीत गुणगा उनमें अखरी ते बोल रहे हैं गुरू साब भी अखरी लिखके गए अखरा नाली ग्यान दी प्राप्ती हों दी है अखरा नाली बोलियां बन दी है अखरा नाली परमातमादा नाम लेया जानदा है लेकिन गुरु साब ने की किता है लाइन वीच जिसे ने अखरा शुरू किता है कि अखरी नल की की हो सकता अखर याने अलफाबिट अखर नल नाम ले आ जाना देखो कितनी पवित्तर पावनः गुरु साब दे अंदर कि पहले नाम दी गाल करड़ती है भाई अखरानाल की होना अखरानाल नाम ले जानदा है फिर परमात्मादी सलाहना किती जान दी लेके परमात्मादी अग्गे रखे है गुरू साब ने के पाई जद अखर शुरू करांगे ते अखरानाल की होना अखरा नाम ले आजाएगा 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 अखरा नाम ले अक्रा नाली गुण गाय जान देने पर मात्मा देते होर कई किसम दे गुणा दे गायन अक्रा नालों दा अक्री लिखन बोलन बां अक्रा नाली लिखिया जान दा कोई लेटर लिखना है कोई ड्राफ्टिंग करनी है तो अख्रा नाल ही लिख्या जा सकता अख्रा नाल ही बोल बोले जाने ने बानी भी बन दी अख्रा नाल ही एक भाशा नहीं है संसार विच अनेका भाशा पंजाबी है इंगलिश है उर्दू है Spanish है Francis है कई भाशामा है इंदुस्तान विची करीब चली पंजाब भाशाना पूरी दुनिया विची साड़े तरह सो चार सो भाशामा है गिया सारे आदे अखर अलग-अलग है सारे आदे अलफाबिट अलग-अलग है लेकिन सारी किस यूज विच आंदी है तो आदे आदे ग्नातमाता नाम लेन वास्त आंदी है यह सब वास्ते जड़िये अकरी लिकन बोलन बान सारा कम जेड़ा आएगा अखरा नाल होंदा आएगा दुनिया लेंग्वेज ना जे आपनों लेंग्वेज नहीं आए ते फिर आपनां फास जानदे है चार विमर्ष कर लई देने सारा कुछ दुनिया दा कार और विभार अखरा नाल बोली नाल और बाणी नाल जड़ा है हुंदा है अखरा सिरसंजोग वखान अखरा नूही जोड के ते वख्यान वगएरा बनाई जान देने बड़े बड़े वख्यान जड़े बन जान देने अखरा नूही जोड जोड के गुरू साब यत अखर जोड रहे जिन ए लिखे ते सिर ना है लेकिन गुरू साब दसरे ने जिसने ए लिखे ने उसने सिर जना नहीं किती ते सिर ना है ओव मनुख ने इस दी सिर जना नहीं किती है जिसने लिखे ने जिस तरह गुरू साब लिख रहे ने हैं लेकिन अखरा दी सिर जना ये बहुत पहले हो चुकी है जिफ फरमाए तिवते पाए गुरू साब दसरे ने कि जिस तरह परमात्मा ने फरमाया उस तरह उस तरह तिवते हुजे लिए हैं मैं पादिते ने मैं सिर जना नहीं किती है सिर जना परमात्मा ने किती है जिस तरह उस तरह फरमान आया मैं उस तरह उस तरह पाज़ता है एक इन्नी वड़ी गर लगी है कि गुरू साब ये दसना चांदे ने मैं कुछ नहीं सिर जिया जब जी साब भी जिस तरह जिस तरह फरमान आया है उ उस्तना उस्तना जिड़ा है मैं पा देता है जिव फुर्माए तेवते पाहे जेता कीता तेता नाओ जितना भी कीता है प्रमात्मा ये तेरे नाओ दे चल दे होया तेता नाओ तेरा नाओ जड़ा है सारा जबजी साथ विच किंद्रित विणनावे नाही को थाओ उस परमात्मा दे नाम तो बिना कोई भी थाओ नहीं एगा हर जगे परमात्मा दी धुनी परमात्मा दा नाम चल रहा है कुद्रत कवन कहा भी चार मैं केड़ी कुद्रत नाल मैं केड़े जोर नाल उस दा भी चार करा ये मैंनू समझ नहीं आन्दा वार्या न जावा एक वार जो तुद पावे साई भली कार मैं एक वेरी भी वार्या नहीं जा सकदा हां उस दे उत्ते सेक्रिफाइज नहीं कर सकदा हां जो तुद पावे साई भली कार जो परमात्मा तैनू पहंदा हैगा कोई कार जड़ी यह पली है तू सदा सलामत निरंकार तू ही सारी दुनियां में विछ सदा सदा रहन वाला सलामत रहन वाला निरंकार हैगा यह बाकी सारे चले जानगे आणगे जानगे चले जानगे लेकिन तू सदा जड़ा हैगा रहेंगा परमात्मा now asankh now asankh thao there are so many names and so many places even on this planet if we try to realize what guru want to state we have to imagine there are so many villages in one mandal in one district so many mandals are there and in one state so many districts are there everything every place has its name so there are so many names and so many places are there if we consider in one country so many names and places are there then imagine so many countries are there then how many names and how many places will be there on this planet and so many planets are also there in different galaxies so many names so many places so many things like that are there on the universe angam angam asankh lo there are so many earths at present not known to us asankh he sirbhar hoye countless people are carrying the weight on their head of certain type of will they are having on their head akhari naam akhari sala by the alphabet we can chant we can chant the name of the god we can praise about the god by joining alphabet alphabet means a b c d e f like this if we want to chant the name of the god ram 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 harry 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 allah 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 all this thing we can chant the name of the god by joining the alphabets alphabets are more very important because it is used for chanting the name of the god and praising about the god alphabets are required akhari gyan geet gunn gaah by alphabet we can enrich our knowledge we can sing the song poetry everything by alphabet akhari likhan bolan baan by the alphabets only we can make good drafting about any matter and by the joining of alphabet we can make language and convey our thought from one man to another man in this way around the world language is important and language is based on alphabets alphabets are required to make language and convey our thought from one man to another man A to B B to C C to D like that and there are so many kind of languages around the world but English is most important but all others are also existing Hindi is existing Urdu is existing Arabic is existing Farsi Persian many languages are there around the world different people speak different languages well for all that alphabets are required whatever may be the language basically alphabet is required and every language is different alphabets different tone different style slightly different it differs from one another whoever has written whoever has written actually he has not invented that language invention of languages right from the beginning and many years before we are using already language is there we are learning how to speak and how to write this much language is there it is ancient it is of many years back this was invented by some great man great people Jiv furmai tip pahe as God has given me the order all this alphabet and everything downloaded on me by the God means it is a stage of egolessness master is free from ego and whatever this is coming in his mind he is saying I have not written he has sent the message that is why this thing are coming into the being means Guru Nanak was free from the ego I is not existing in his mind I is not there he has not written that I have written this thing he is telling us jiv furmai tip tip pahe as God has sent the message I have described the matter I is not there again simply this I am telling for grammatically it is not I of that ego it is of grammar otherwise I cannot express again I have used I but this I that I are different but Guru Nanak has drafted very nicely master has not jiv furmai tip tip pahe as message has come he has not used I jiv furmai tip tip pahe I want to express the matter that is why I am using I jeta kita teta nao jitna bhi God has done everything is due to the name of the God everything no place is there where name of the God is not there name of the God is everywhere each and every alphabet name of the God is there each and every particle of air name of the God is there existence of the God is there by which force I have to think about him I have no force to think about him whatever he will drop give me drops of knowledge or words or alphabets I will speak in that way Jotur Pave whatever he likes God likes I am happy whatever he will send message he is happy Guru Saab Tu Sada Salamat Nirankar you are always be there you are always be existing and I am saluting you I am I am a I am going to I am going to you are